वालेंटाइन वीक का हर दिन प्रेमी जोड़े के लिए बहुत ही खास होता है रोस्टे पर पूस्टे के बाद तीसरे दिन आई 9 फरवरी को चॉकलेट डे मनाया जाता है हर रिष्टे में मिठास खोड़ने के लिए चॉकलेट बहुत माइने रखता है लेकिन जब बात हाले दिल बया करने क्यादी है तो चॉकलेट की महत्ता और भी जादा बढ़ जाती है आज हम आपको अपने वीडियो के माध्यम सरी चॉकलेट से जुड़ी धीरो जानकारिया देंगे इसके फायदे इसके नुकसान और इस वीक में इस खास वीक में इसकी क्या महत्ता है उससे बिचुड़ी हम कुछ थास बाते बताएंगे और चॉकलेट आपके लिए कितना फायदे मज़ोगा और ये किस तरह से आपको नुकसान पहुचाएगा ये भी हम आपको इस वीडियो के जरीए बताएंगे अगर आपको प्यार का इज़खार करना हो तो पूलों के साथ चॉकलेट या किसी रूट ही को मनाना हो तो चॉकलेट बेस्ट ऑप्शिन हो सकता है ये आपको इससे जुड़ी कुछ जानकारियां देते हैं अगर आप जरूर से जादा चॉकलेट खाते हैं है तो हडियां कमजोर हो सकती है इतरे बोच के मताविक चॉकलेट आस्टियोपॉरसिस का कारेड़ बन सकती है अगर आप स्वीमित मात्रा में चॉकलेट का सीवन करते हैं तो ये नुकसान नहीं पहुंचाती है चॉकलेट खाने से वजन बढ़ सकता है अगर आप काफी जादा चॉकलेट खाते हैं तो आप मुटापे के श्रिकार हो सकते हैं तरसल इसमें शुगर की मात्रा जादा होती है इसे वजन बढ़ सकता है कई लोगों को चॉकलेट इतना पसंद होता है कि रात में उठकर भी चॉकलेट खाते हैं अगर आप भी ऐसा करते हैं तो ये अनित्रा का कारेड बन सकती है चॉकलेट में क्या फीन होता है इसे ज़र से जादा खाने पनीन की समस्या हो सकती है अगर आपको पहले से गैस की परिशानी है तो चौकलेट खाने से थोड़ा परहिज करें ऐसे डिटी से जुड़ी समस्या में चौकलेट ना खाने की सलाह दी जाती है इसमें मौझूद कोको पॉल्डर गैस का कारिण बन सकता है इसे सीने में जलन हो सकती है आपके स्पैशल डेज सेलिबरें जरूर करें लेकिन इन सब के साथ साथ इस खास बात का जरूर ध्यान रखें हैं हेल्थ से जुड़ी और इन डेज से भी जुड़ी और तमाम जानकारियां हम आप सभी तक पहुचाते रहेंगे तब तक के लिए मुझे दीजे इजावत हेल्थ में बने रहने के लिए आपका बहुत ध झाल जगा का इंदा मुझे तक कि वी और बबलह उ़गेंगे तक के लिए बनागन रहें में वीके बनापύ.